मैंने गूगल में आकर सर्च किया लॉगिन मैनेजर, मेरे सामने जो साइट आया इसको अभी ओपन करूंगा मैं। ओपन करते ही आपके सामने ऐसे कुछ आ जाएगा। तो ये Nsdl Branch id का वेब पोर्टल है, जहां पर आप लोग Pan Card के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी मैं इस पोर्टल में मेरा आईडी पासवर्ड देकर आप लोगों के सामने ही लाइव लॉगिन करके दिखाऊंगा। तो मैंने यूजर आईडी दे दिया, अभी पासवर्ड दे दूंगा। पासवर्ड भी दे दिया, अभी नीचे जो कैप्चर है वो कैप्चर दे दूंगा। कैप्चर भी दे दिया, अभी यहाँ पर सबमिट में क्लिक करूंगा। सबमिट करते ही आप लोगों के सामने ही देखिए पोर्टल ओपन हो गया है। अभी मैं यहाँ पर होम में क्लिक करूंगा। होम में क्लिक करते ही सारे कुछ ऑप्शन आ गया है। अभी लेफ्ट साइड की तरफ आप लोग देख सकते हो, ऊपर की तरफ लिखा है tin fc pan center interface और थोड़ा नीचे आएंगे वेलकम चिरंजीत रॉय, ये मेरा ही नेम है और मेरा ब्रांच कोड है 20855। मैंने जो कंपनी से लिया उस कंपनी का नेम है स्टील सिटी सिक्योरिटी लिमिटेड और स्टील सिटी सिक्योरिटी लिमिटेड का मैं सुपर डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, इसलिए मैं Nsdl Branch id आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता हूँ। मैंने ऑलरेडी पूरा इंडिया में हजार से ज्यादा लोगों को Nsdl Branch id provide किया। अब अगर Pan Card की काम करते हो, अपने दुकान से या घर से ही लोगों को Pan Card बनाकर देते हो, तो भाई आपके लिए ये पोर्टल सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको Pan Card की मामले में सभी फैसिलिटी मिल रही है। आप इस पोर्टल के थ्रू मैनुअल प्रोसेस में डॉक्यूमेंट अपलोड करके Pan Card बना सकते हो, Paperless प्रोसेस में Pan Card बना सकते हो। और इस पोर्टल का एक मोबाइल ऐप भी है जो एनएसडीएल का खुद का मोबाइल ऐप है, जिस मोबाइल ऐप का नेम है एनएसडीएल पाम। देखिए आपके सामने शो हो रही है। इस मोबाइल ऐप से भी आप Pan Card बना सकते हो। ऐसा फैसिलिटी आपको दूसरे पोर्टल में नहीं मिलेगा। ये एनएसडीएल का फर्स्ट पार्टी पोर्टल है, डायरेक्ट पोर्टल है, इसीलिए इस आईडी का नेम है Nsdl paam branch id। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं, एक्सेप्टेंस में आऊंगा, इधर देखिए इंडियन सिटीजन फॉर्म 49 है, यहाँ पर मैं क्लिक करके आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। देखिए सामने फॉर्म ओपन हो गया है और यहाँ पर देखिए कैटेगरी ऑफ एप्लीकेंट, कितने टाइप का आप अप्लाई कर सकते हो, individual, firm, body of individual, immediate family, association of persons, local authority, artificial judicial person, government, limited liability partnership, इतने टाइप का Pan Card आप यहाँ से बना सकते हैं। इसके अलावा फॉरेन सिटीजन मतलब जो एनआरआई है उसका भी Pan Card बना सकते हो। पैन चेंज रिक्वेस्ट मतलब Pan Card की करेक्शन कर सकते हो। रीप्रिंट मतलब Pan Card रीप्रिंट भी कर सकते हो। इस पैन चेंज एंड रिक्वेस्ट में क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप लोगों को दिखाना चाहता हूं, इस पोर्टल से आप Pan Card सरेंडर भी कर सकते हो। देखिए सरेंडर पैन, भाई, आपके दुकान में ऐसे अगर कस्टमर आता है जिनका दो Pan Card है, वो बोल रहे हैं कि मेरा एक Pan Card सरेंडर करना है, तो आपके पास अगर दूसरा पोर्टल होंगे तो आप शायद नहीं कर पाएंगे। अगर आप Branch id लेंगे तो आप लोगों का Pan Card सरेंडर भी कर सकते हो।
आप अगर ये वाला आईडी लेना चाहते हो, इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजना पड़ेगा जो आपके सामने शो हो रही है। आपके Aadhaar card, PAN card, photo, signature, bank account और एक बीसी सर्टिफिकेट, जैसे CSC, Spice Money, Pay Nearby, Fino payment bank, RNFI, Easy Pay, इनमें से कोई भी एक पोर्टल का सर्टिफिकेट चाहिए। आपके पास अगर कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है, आप मुझे बताइए, सर्टिफिकेट के लिए कुछ एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, आपको मैं सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद आप इजीली Nsdl Branch id ले सकते हो। ये सारे डॉक्यूमेंट भेजने के बाद आपको ओनली पाँच सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट कर देंगे तो मैं आईडी के लिए प्रोसेस कर दूंगा। उसके बाद दो से तीन दिन के अंदर आपको एनएसडीएल का Branch id मिल जाएगा।
तो सारे कुछ फैसिलिटी इस पोर्टल में अवेलेबल है। और इसके अलावा जो Paperless दिखाया, Paperless में देखिए क्या क्या ऑप्शन है। PAN new e-KYC application, new PAN card e-KYC के माध्यम से बना सकते हो। PAN change request e-KYC application, e-KYC के माध्यम से Pan Card करेक्शन कर सकते हो। PAN new e sign scan based application, इसका मतलब है आप new Pan Card photo signature upload करके बना सकते हो। मैं जस्ट डेमो के लिए इस ऑप्शन में क्लिक करके आप लोगों को दिखाऊंगा। बहुत सारे लोग Retailer id लिए हो, Retailer id में क्या होता है, पहले ही पैसे काट लेते हैं, उसके बाद एप्लीकेशन में एंटर करते हैं, और यहाँ पर पहले ही पैसे नहीं कटेगा। मैंने क्लिक किया और रीडायरेक्ट हो रही है, देखिए मेरा कोई पैसा अभी तक नहीं कटा। जब मैं सक्सेसफुली सबमिट करूंगा तभी पैसा कटेगा। तो अभी देखिए यहाँ पर लिखा है tin fc pan center interface, और यहाँ पर जो हमने ऑप्शन में क्लिक किया पैन न्यू इधर आया है, तो इधर में क्लिक किया, देखिए अभी देखिए ओपन हो गया है। तो यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल करके ये एप्लीकेशन करना पड़ेगा। तो ये सारे फैसिलिटी आपको तो वेब पोर्टल के थ्रू मिल रही है। इसके अलावा जो मोबाइल ऐप है Nsdl Paam, आपके सामने अभी शो हो रही है, देखिए प्ले स्टोर में जाकर सर्च करेंगे तो आपको ये ऐप दिख जाएगा। तो इस ऐप से आप न्यू Pan Card और Pan Card करेक्शन दोनों ही e-KYC के माध्यम से कर सकते हो। वेब पोर्टल की Paperless ऑप्शन से और मोबाइल ऐप में आप अगर न्यू Pan Card बनाएंगे तो आपको एक से दो घंटे में ई Pan Card मिल जाएगा। Nsdl Branch id से आप अगर Pan Card बनाएंगे तो Pan Card की चार्ज एक सौ सात रुपये लगेगा और कंपनी आपको नौ रुपए तक कमीशन देगा। कमीशन आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट क्रेडिट होगा।
किसी के साथ लिंक नहीं है, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट कमीशन क्रेडिट होगा। कमीशन मंथली बेसिस देते हैं, मंथ के 10 तारीख के अंदर आपके बैंक अकाउंट में कमीशन क्रेडिट हो जाएगा। आप लोगों को मैं और एक बात बता दूं, Nsdl Branch id लेने के बाद आपका नेम और आपका सेंटर के नेम NSDL official site में शो कराएगा। अभी देखिए मैं यहाँ पर गूगल में सर्च किया Pan Center और मेरे सामने देखिए search pan center near your location, इस ऑप्शन में क्लिक करूंगा। क्लिक करते ही देखिए एनएसडीएल का जो ऑफिशियल साइट है उस पर रिडायरेक्ट किया। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, search PAN centres near your location. यहाँ से आप अपना पिन कोड से Pan Center सर्च कर सकते हो, नहीं तो स्टेट और सिटी से Pan Center सर्च कर सकते हो। आप अगर Branch id लेंगे आपका नेम भी यहाँ पर शो कराएगा। आपको जस्ट एक डेमो के लिए मैं दिखाना चाहता हूँ, सिर्फ डेमो के लिए मैंने एक पिन कोड दिया और यहाँ पर सर्च किया और नीचे की तरफ देखिए ये भाई ने स्टील सिटी से Nsdl Branch id लिया और मेरे से ही लिया। आप अगर Branch id लेना चाहते हो मेरे से कांटेक्ट कीजिए। अभी बहुत ही लो प्राइस में ओनली 499 में आपको technical chiru यूट्यूब चैनल से Nsdl Branch id मिल जाएगा। तो आपको अगर चाहिए जल्दी से मुझे कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि ये ऑफर ज़्यादा दिन नहीं रहेगा।